दोस्तों, जब हम कोई व्रत करते हैं तो सिर्फ उसका धार्मिक या पौराणिक महत्व ही नहीं है, बल्कि वैज्ञानिक लोग भी ये मान चुके हैं कि हम अपने शरीर को किसी न किसी तरीके से व्रत के माध्यम से ही सही अगर आराम देते हैं तो हमारे शरीर के लिए वो लाभदायक है। यानी कि जिस दिन हम व्रत करते हैं उस दिन सिर्फ तरल पदार्थ लें ताकि हमारे शरीर को भोजन पचाने के लिए अतिरिक्त एनर्जी खर्च ना करनी पड़े। और आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे व्रत की जिसकी धार्मिक पौराणिक बहुत ही मान्यता हमारे देश में है। उसका नाम है योगिनी एकादशी। आप लोग जानते ही हैं कि साल में कुल 24 एकादशियां आती हैं, जिसमें से योगिनी एकादशी का व्रत आषाढ़ मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को मनाया जाता है और इस बार ये व्रत 17 जून 2020 को पड़ रहा है। इस एकादशी की आरंभ तिथि है 16 जून प्रातः पाँच बजकर चालीस मिनट पर और इसकी समाप्ति तिथि है 17 जून को सुबह सात बजकर पचास मिनट तक। इसका पारण 18 जून पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट के बाद भी किया जा सकता है। इस व्रत की आइए हम मान्यता जान लेते हैं, यानी कि इसकी कथा के बारे में आपको बता देते हैं कि एक बार धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से इस व्रत के बारे में पूछा। तब भगवान कृष्ण ने बताया कि इस व्रत को करने वाले व्यक्ति के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और इस लोक को भोगने के बाद वो मुक्ति पाकर परलोक को प्राप्त होता है। पुराणों में इसकी एक कथा भी आती है। श्री कृष्ण कहते हैं कि एक समय स्वर्ग धाम में अलकापुरी नामक एक नगरी थी और उस अलकापुरी नगरी के राजा का नाम था कुबेर। कुबेर बहुत बड़ा शिवभक्त था और वह प्रतिदिन अपने बंधु बांधवों के साथ शिव की आराधना किया करता था। एक दिन कुबेर नाम के उस राजा के यहाँ एक माली था जिसका नाम हेम था और वो हेम रोज राजा के लिए सुंदर पुष्प तोड़कर लाया करता था, जिससे वो राजा कुबेर भगवान शिव की आराधना किया करते थे। हेम की पत्नी विशालाक्षी बहुत ही सुंदर थी। एक दिन हमेशा की तरह माली हेम मानसरोवर से पुष्प लेकर तो आ गया, परंतु कामदेव ने ऐसे बाण चलाए कि वो कामातुर होकर अपनी पत्नी के साथ रमण करने लगा।
और दूसरी ओर राजा कुबेर उसका इंतजार करते रहे। जब पूजा का समय निकल गया तो राजा ने अपने सैनिकों को माली हेम के घर भेजा और बोला, पता लगाओ कि आज हेम पुष्प लेकर क्यों नहीं आ पाया। सैनिक हेम को पकड़कर ले आए और बताया कि महाराज, ये महाकामी अपने पत्नी के साथ रमण कर रहा था। ये सुनकर राजा कुबेर बहुत क्रोधित हो गए और उन्होंने हेम माली को श्राप दिया कि जा, तू धरती लोक में कोड़ी नामक रोग से ग्रस्त होकर जन्म लेगा और पत्नी का वियोग सहेगा, दर दर भटकेगा। श्राप के कारण हेम ने भूलोक में जन्म लिया, अनेक प्रकार के कष्ट सहे, भयंकर जंगल में वो भूखा प्यासा भटकता रहा, लेकिन कहीं न कहीं उसकी शिव भक्ति उसके काम आई। पूर्व जन्म की शिव भक्ति के कारण घूमते घूमते वह मार्कंडेय ऋषि के आश्रम पहुंच गया। जी हाँ, उस आश्रम में ऋषि ने हेम को योगिनी एकादशी के व्रत के बारे में बताया और कहा कि अगर इस व्रत को तुम करोगे तो इस व्रत से तुम्हारे सारे पूर्व जन्म के पाप नष्ट हो जाएंगे और तुम्हारे कष्ट समाप्त हो जाएंगे और अपनी पत्नी के साथ सुखपूर्वक रहने लगोगे। ऋषि के बताए अनुसार हेम माली ने वो व्रत किया जिसका नाम था योगिनी एकादशी। श्री कृष्ण बताते हैं कि जो भी इस व्रत को करता है उसे अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन करवाने के बराबर फल होता है। यानी कि इतना महत्वपूर्ण है ये योगिनी एकादशी का महत्व। हमारा निवेदन है आपसे, अगर आप में धार्मिक भावना हो तो धार्मिक भावना से, और अगर आप विज्ञान में अपनी रुचि रखते हैं तो वैज्ञानिक आधार को समझकर ही एकादशी का व्रत अवश्य करें, जिसका नाम है योगिनी एकादशी। और अपने शरीर को भी स्वस्थ रखें और साथ ही साथ अपने भविष्य को भी स्वस्थ रखें, यानी कि अपना लोक और परलोक दोनों इस योगिनी एकादशी से सुधर सकते हैं। उम्मीद है ये जानकारी आपको बहुत काम आएगी और आप अपने जीवन में व्रत का महत्व समझेंगे। धन्यवाद।